हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। अभी भी बेटा कोरोना का सिचुएशन ख़त्म नहीं हुआ है, तो सभी प्रिकॉशनरी मेजर लेना और यस पढ़ाई करते रहना और अपना और अपने फैमिली का पूरा ख्याल रखना। तो दोस्तों आ, एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट करने में आया हूँ जिसका वेट आप कंटिन्यूस कर रहे हो और मैं भी वेट कर रहा था ICAI की स्टैट्यूटरी अपडेट्स का, और ICAI की स्टैट्यूटरी अपडेट्स कल आ चुकी है। तो यस, अब मेरा काम चालू होता है कि आपको जल्द से जल्द अमेंडमेंट्स मैं प्रोवाइड करूँ। सो बेटा अमेंडमेंट के लेक्चर्स जो है मैं अभी नोट्स बना रहा हूँ और एक दो दो दिन बाद मैं नोट्स लेक्चर्स अपलोड कर दूंगा। तो ये जो अमेंडमेंट्स है आप सभी को देखना है। आप CA Inter लेवल पे हो या यहाँ आप CMA या CS Inter लेवल पे हो, आपको ये अमेंडमेंट्स देखना है। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि बेटा मैंने इस बार CA Inter लेवल पे GST का जो मॉड्यूल दिया है, GST का मॉड्यूल मैंने आपको यहाँ पे जो मेरा एग्जिस्टिंग रिकॉर्डिंग थी मे अटेम्प्ट के लिए, वही मॉड्यूल्स मैंने ऑनलाइन प्रोवाइड किए, क्योंकि आपको सबको पता था कि तेरह मार्च के बाद सिचुएशंस जो है कोविड के वजह से आउट ऑफ कंट्रोल हुई और इंडिया में ऑल ओवर इंडिया लॉकडाउन लगा। तो ऐसे सिचुएशन में नए लेक्चर्स रिकॉर्ड नहीं हो पाए, इसलिए जिसने भी मेरा फास्ट ट्रैक कोर्स किया हो, रॉकेट इन पॉकेट किया हो या फिर यहाँ पे रेगुलर कोर्स किया हो, अमेंडमेंट सभी को देखनी है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स है और आपको सबको इसको डिटेल में देखना है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट पे मैं अगर यहाँ पे आता हूँ तो अमेंडमेंट्स के लेक्चर्स हम परसों से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ इंस्टीट्यूट की स्टैट्यूटरी अपडेट्स जो आई है वो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहूँगा कि ये स्टैट्यूटरी अपडेट्स कहती क्या है। तो यहाँ बेटा इंस्टीट्यूट की स्टैट्यूटरी अपडेट्स देखिए क्या कहती है, ठीक है। इनडायरेक्ट टैक्स के लिए जो पेपर फोर जो आपका टैक्सेशन है उसमें बी पार्ट जो है इनडायरेक्ट टैक्सेशन के लिए स्टैट्यूटरी अपडेट्स क्या कहती हैं। यहाँ पे मैं अगर पढ़ूँ तो सबसे पहले अमेंडमेंट स्टार्ट करने के पहले आप थोड़ा ये फर्स्ट पैराग्राफ ध्यान से पढ़िएगा। इसके ऊपर ऑलरेडी मेरा एक वीडियो आ चुका था और वो वीडियो में मैं ऑलरेडी कह चुका था कि कौन-कौन से टॉपिक एक्सक्लूड कर दिए जाएंगे और आपको कुछ टॉपिक्स पे क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। तभी भी यहाँ पे मैं एक बार फिर से रीड कर लेता हूँ और इसके बेसिस पे हमारी आने वाली अमेंडमेंट्स होगी, जो यहाँ फिर से कहता हूँ सबको देखना है।
The provision of CGST Act 2017 and IGST Act 2017 as amended by Finance Act 2019, which have become effective up to 30th April 2020, including significant notifications of circular issued up to 30th April, are applicable for November 20 examination. सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा, जो भी यहाँ सीए इंटर कर रहे हैं, गलती से इंस्टीट्यूट ने आईजीएसटी एक्ट डाल दिया है, जबकि आईजीएसटी एक्ट हमारे सीए इंटर लेवल पे नहीं है। इसलिए यहाँ ये पढ़ के कंफ्यूजन मत, कंफ्यूजन क्रिएट मत करना कि अरे सर क्या आईजीएसटी एक्ट अप्लीकेबल होगा क्या। नहीं, आपको सीए इंटर लेवल पे जीएसटी में ओनली जो 40 मार्क्स का सिलेबस है इसमें सीजीएसटी एक्ट 2017 ही अप्लीकेबल होगा, आईजीएसटी एक्ट आपको अप्लीकेबल नहीं होगा दोस्तों। ठीक है, आई बात समझ में आपके। चलिए नेक्स्ट मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि थर्टीएथ अप्रैल तक के जो भी अमेंडमेंट्स होगी वो थर्टीएथ अप्रैल तक की अमेंडमेंट्स जो है यहाँ आपको अप्लीकेबल किया जाएगा थर्टीएथ अप्रैल 2020। जैसे आपको पता है मई हमारा अटेम्प्ट कैंसिल हुआ और वो नवंबर के साथ मर्ज हुआ, तो अभी सभी स्टूडेंट्स को आपका मई था या नहीं था भूल जाना, ऐसा समझना आपका नवंबर अटेम्प्ट है और नवंबर अटेम्प्ट के लिए थर्टीएथ अप्रैल तक की सभी अमेंडमेंट्स आपको अप्लीकेबल होगी। Now amendment made by Finance Act 2019 in CGST Act and IGST Act have become effective on 1/1/2020. However, some amendments by Finance Act 2019 to the extent included in the syllabus read with the study guidelines in section 3950 of the CGST Act have not become effective as on 30th April 2020. Therefore, the same are not applicable for November 20 examination. जैसे फाइनेंस एक्ट 2019, ओके, इसमें बहुत सारी अमेंडमेंट्स हुई, तो इसमें कुछ अमेंडमेंट्स इमीडिएट लागू हुई, कुछ अमेंडमेंट्स 1 अप्रैल से लागू हुई और कुछ अमेंडमेंट्स अभी तक लागू नहीं हुई है 30 अप्रैल तक। तो जो अमेंडमेंट्स अभी तक लागू नहीं हुई है, क्यों ना फाइनेंस एक्ट 2019 ये लास्ट ईयर का है, लेकिन जो अमेंडमेंट्स अभी तक लागू नहीं हुई है बेटा, वो अमेंडमेंट्स पे आपको कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा। लेकिन फर्स्ट अप्रैल, सॉरी, फर्स्ट जनवरी 2020 को जो अमेंडमेंट्स लागू हुई है वो उस पे आपको सवाल पूछा जा सकता है अगर वो आपके सिलेबस में होगा। ठीक है, आ, उसके बाद में subject matter of August 2019 editions of intermediate new course study material, okay, indirect taxes, वो आपको देखना है विथ अमेंडमेंट्स। ठीक है, चलिए आगे का कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो अगर मैं एक टेबल जो अभी देखो फाइनेंस एक्ट 2019 से क्या क्या अमेंडमेंट्स हुई थी, तो बहुत सारे सेक्शन में अमेंडमेंट्स हुई थी, इतने सारे सेक्शन तो आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन जो जो भी अमेंडमेंट्स लागू होगी, यानी कुछ अमेंडमेंट्स फाइनेंस एक्ट 2019 के हिसाब से इमीडिएट लागू हो गई, कुछ अमेंडमेंट्स 1 जनवरी से लागू हुई, I repeat कुछ अमेंडमेंट्स 1 जनवरी से लागू हुई और कुछ अमेंडमेंट्स अभी तक लागू नहीं हुई क्योंकि कोविड 19 के वजह से पोस्टपोन्ड हो गई। तो बेटा जो जो भी आपको अप्लीकेबल है वो सभी अप्लीकेबिलिटी जो है मैं आपको यहाँ पे कवर करूँगा। यस <coughs> ये सभी प्रोविजंस यहाँ पे मैं कवर करूँगा, आ, हमारे अमेंडमेंट्स में कवर हो जाएगी। तो एक बार फिर से मैं आखिरी टाइम कह देता हूँ, हमारी सीए इंटर के लिए जीएसटी के अमेंडमेंट्स जो है दो दिन बाद अपलोड होना चालू हो जाएगा और आप जो है वो अमेंडमेंट्स ध्यान से देखिएगा। ये अमेंडमेंट सभी को देखना पड़ेगा जिन्होंने मेरा रेगुलर कोर्स किया हो, लाइव कोर्स किया हो, या फिर फास्ट ट्रैक कोर्स किया हो, या बूस्टर रिवीजन कोर्स किया हो, आप सभी को ये अमेंडमेंट्स देखनी है दोस्तों। तो चलिए यहाँ ये छोटा सा अनाउंसमेंट मुझे आपके लिए करना था क्योंकि आपके कंटिन्यूस सवाल आ सकते हैं, तो इसके ऊपर हमने डिस्कशन किया है। हाँ, अमेंडमेंट की नोट्स आप कहाँ से डाउनलोड करें, तो मैं ये कहूँगा कि अमेंडमेंट्स की नोट्स जो है आपको जो डाउनलोड करना है दोस्तों, अमेंडमेंट की नोट्स आपको डाउनलोड करना है, जो भी वीडियो अमेंडमेंट का आएगा तो उसके डिस्क्रिप्शन में अमेंडमेंट की नोट्स दी जाएगी और वो अमेंडमेंट की नोट्स जो है आपको डाउनलोड करना है दोस्तों। ठीक है, तो डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल लेना है और वो प्रिंट आउट में से हम सारी अमेंडमेंट्स डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे किसी को नहीं मिलते अमेंडमेंट्स के लेक्चर्स तो W W dot V smart academy dot com slash Vishal sir पर जाके वो अमेंडमेंट्स के लेक्चर की लिंक और नोट्स की लिंक्स भी वहाँ से ले सकते हैं। बाकी कुछ और मेरा यहाँ अनाउंसमेंट बचा होगा तो डिस्क्रिप्शन कॉलम जरूर देखिएगा, ये डिस्क्रिप्शन कॉलम में मैंने हर चीज़ अच्छे से एक्सप्लेन की है। सो दोस्तों आ, यस, अब तैयार तैयारी कीजिएगा अमेंडमेंट्स की। I hope आपने दोनों ग्रुप कंप्लीट कर दिए होंगे और अब अमेंडमेंट्स भी हम स्टार्ट करेंगे। पर एक बात और कह दूं बेटा, बहुत से स्टूडेंट्स के ये क्वेश्चंस है कि सर क्वेश्चनर्स जो है हमें क्वेश्चनर्स यहाँ पे जो मई का था वो मिला है, तो बेटा डरने की कोई ज़रूरत नहीं। अमेंडमेंट के हिसाब से जो भी क्वेश्चनर्स में चेंज हुए हैं, ओके I repeat, amendment के हिसाब से जो भी क्वेश्चनर में चेंज हुए हैं बेटा, तो वो सभी क्वेश्चंस की पीडीएफ भी आपको दी जाएगी। और मैं यहाँ पे हमारी डिस्कशन की सीरीज चालू करूंगा जिसमें चार्ट रिवीजन और क्वेश्चनर डिस्कशन हम ये दोनों कवर करेंगे। तो चार्ट रिवीजन और क्वेश्चनर डिस्कशन में आपके सभी अमेंडमेंट के इसमें कवर हो जाएगा।
ये चार्ट रिवीजन और क्वेश्चन या डिस्कशन हम नेक्स्ट वीक मंडे से चालू करेंगे for CA inter students. Okay, तो बी रेडी फॉर दैट। दिन का एक घंटा हमारा डिस्कशन होगा, मैं ऑनलाइन यूट्यूब पे आऊँगा जिसमें चार्ट रिवीजन भी कवर होगी। ओके, और साथ साथ में हमारा क्वेश्चन या डिस्कशन, अगर मेरा क्वेश्चन आपके पास है तो वो क्वेश्चन या डिस्कशन भी चालू होगा। पूरा कंप्लीटली अमेंडमेंट के हिसाब से ये क्वेश्चन या डिस्कशन लिया जाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे जहां तक देखा जाए तो जितनी भी अनाउंसमेंट करनी थी मैंने कर दिया है। तो अच्छे से पढ़ाई करो, मैं अमेंडमेंट्स लेके आ रहा हूँ। ओके, हम अमेंडमेंट्स डिस्कस करेंगे और हम नेक्स्ट वीक से चार्ट रिवीजन और क्वेश्चन डिस्कशन भी आपके लिए स्टार्ट करेंगे। Thank you, thank you to all of you.